नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय देवली के यूट्यूब चैनल पर आपका पुनः स्वागत है। हमारे आज के पठन पाठन का विषय है घनानंद द्वारा रचित सुजान प्रेम नामक काव्यांश। इसमें भाग एक के अंतर्गत जो पद्यांश लिया गया है वह आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। आइए सर्वप्रथम इसका सस्वर वाचन करते हैं। झलकय अति सुंदर आनन गौर छके द्रग राजज राजत कानन छ्वय। हँसी बोलन मैं छवि फूलन की बरसा उर ऊपर जाति है हुए। झलकय अति सुंदर आनन गौर छके द्रग राजत कानन छ्वय। हँसी बोलन मैं छवि फूलन की बरसा उर ऊपर जाति है हवै। लटलोल कपोल कलोल करय कल कंठ बनी जल जावलि द्वय। अंग अंग तरंग उठै दुति की परिहय मन रूप अवय धर च्वय। लटलोल कपोल कलोल करय कल कंठ बनी जल जावलि द्वय। अंग अंग तरंग उठै दुति की परिहय मन रूप अवय धर च्वय। यह इसका सस्वर वाचन था। आइए इसके प्रसंग के बारे में जान लेते हैं। प्रसंग के अंतर्गत जो तीन चीज़ें हम जानते हैं वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही हैं। कवि हैं घनानंद। ग्रंथ के नाम पे आप काव्यांश का शीर्षक लिख सकते हैं। काव्यांश शीर्षक है सुजान प्रेम। संदर्भ क्या है कि कवि ने इस पद्यांश में नायिका का रूप वर्णन किया है तथा उसकी रूप दीप्ति का भी उल्लेख किया है। आइए अब इसके कुछ कठिन शब्दों से परिचित हो लेते हैं। आनन शब्द आया है, आप परिचित हैं। आनन मुख को कहा जाता है। द्रग आंखें हैं, नयन हैं। काननी कानों को कहा गया है, उसका बहुवचन है। उर हृदय को कहा गया है।
लोल का अर्थ चंचल है, कपोल का अर्थ गाल है, कलोल का अर्थ क्रीड़ा करना है। जलजावली, जलजावली यहाँ कहा गया है मोतियों की माला को, और इसके साथ द्वय लगा हुआ है तो दो मोतियों की माला अथवा दो लड़ वाली मोतियों की माला। जो माला बड़ी होती है, दोहरी हो जाती है, उसमें एक साथ दो लाइन या दो पंक्तियां या दो लड़ें दिखाई देती हैं, तो वह द्युति का अर्थ द्युति अथवा चमक है, रूप दीप्ति से इसका अर्थ है। तो ये हो गया इसका, इसके कठिन शब्द। आइए अब इसके अर्थ व भावार्थ पर ध्यान देते हैं। प्रसंग संदर्भ आपको मालूम ही है कि इसमें नायिका का रूप वर्णन किया गया है तथा उसकी रूप दीप्ति का उल्लेख कर रहा है कवि। नक्शिक वर्णन के अंतर्गत ये आई जाता है। तो क्या कह रहा है कवि? झलकै अति सुंदर आनन गौर, छके द्रग राजत काननी छ्वय। कि घनानंद जी कहते हैं कि उस नायिका का गौर वर्ण मुख, नायिका गोरी है, आनन गौर, कि उस नायिका का गौर वर्ण मुख अत्यंत सुंदर है और वह अत्यंत सुंदरता से मानो झिलमिला रहा है, झलक रहा है। छके द्रग राजत कानन इच्छ्वय, और उसके कानों को स्पर्श करते हुए उसके जो मदयुक्त विशाल नेत्र हैं वे शोभायमान हो रहे हैं। यानी कि उसके जो नेत्र हैं कानों तक फैले हुए हैं, तो अर्थ ये हुआ कि विशाल हैं, बड़े हैं, सुंदर हैं। बोलन में छवि फूलन की वर्षा उर ऊपर जाती है वह, और उसके हंसने और बोलने से अनूठी छवि निर्मित होती है। उसके हंसने और बोलने की बात ही अनूठी है, उसका हंसना और बोलना बहुत ही अनूठा है, अनुपम है। कैसा प्रतीत होता है जब नायिका हंसती और बोलती है? उर ऊपर जाती है वह, मानो देखने सुनने वालों पर फूलों की वर्षा हो जाती है और हृदय भर आता है, हृदय में प्रसन्नता व्याप्त हो जाती है।
लट लोल कपोल कलोल करें। लट लोल कपोल कलोल करें, कलकंठ बनी जल जावली द्वय। उसकी चंचल तथा सुंदर लटें गालों पर क्रीड़ा कर रही हैं और उसके कंठ में, सुंदर कंठ में मोतियों की दोहरी माला है, दो लड़ वाली माला सुशोभित हो रही है, उसकी सुंदरता में और वृद्धि कर रही है। अंतिम पंक्ति महत्वपूर्ण है। अंग अंग तरंग उठे दुति की, उसके एक एक अंग से कांति की, दीप्ति की लहरें उठती हैं। परिहै मन रूप अबय धर च्वय, और ऐसा प्रतीत होता है कि मानो उसका जो सौंदर्य है वह तरल रूप धारण करके अभी धरती पर चू पड़ेगा, टपक पड़ेगा। मानो सौंदर्य की बूंदें जमीन पर टपक जाएंगी। तो सौंदर्य की तरलता की कल्पना की है घनानंद ने। ये अंतिम पंक्ति बहुत ही विशिष्ट है। ये इसका अर्थ व भावार्थ हो गया। आइए अब इसके कुछ विशेष बातों पर ध्यान दे लेते हैं। इसमें हम लिख सकते हैं कि इस पद्यांश में नायिका की रूप शोभा व अंग दीप्ति का आकर्षक वर्णन किया गया है। साथ ही इसमें रूपक अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, यमक अलंकार विद्यमान है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार विद्यमान है तथा अनुप्रास अलंकार भी विद्यमान है। तो इतने सारे अलंकार इसमें विद्यमान हैं, आपको ध्यान रखने हैं। और अगर आप ध्यान रखना चाहें कि छंद कौन सा है, तो ये छंद है सवैया। सवैया छंद है, छंद है। और सवैये का भी कौन सा प्रकार है? ये सुमुखी सवैया है। अब सुमुखी सवैया का नाम आपने सुना तो होगा, लेकिन आप उसके बारे में शायद विस्तार से नहीं जानते होंगे, तो आप अपने जानकारी के लिए सुन लीजिए, अंकित कर लीजिए कि जो सुमुखी सवैया होता है उसमें गणों के हिसाब से आठ सगण होते हैं।
और आठ सगणों से चौबीस, कुल चौबीस वर्ण होने चाहिए एक पंक्ति में। तो ये सुमुखी सवैया के लक्षण होते हैं। तो सुमुखी सवैया गेय होता है, किसी का कंठ अच्छा हो तो वह इसे सस्वर वाचन इसका बहुत अच्छी तरीके से, आकर्षक तरीके से, कर्णप्रिय तरीके से कर सकता है। तो छंद है सुमुखी सवैया, नायिका की रूप शोभा व अंग दीप्ति का आकर्षक वर्णन किया गया है। अलंकार हैं रूपक, उत्प्रेक्षा, यमक, पुनरुक्ति प्रकाश, अनुप्रास। अनुप्रास में अगर आप भेद लिखना चाहें तो अनुप्रास में भी छेकानुप्रास अलंकार विद्यमान है। छेकानुप्रास में जहां किसी एक वर्ण की आवृत्ति एक बार हो जाती है, यानी कि एक वर्ण दो बार आ जाता है, तो छेकानुप्रास मान लिया जाता है। आज का आप गृह कार्य अंकित कर लीजिए, साधारण सा है। पद्यावतरण में प्रयुक्त अलंकारों का नामोल्लेख कीजिए। आप छंद भी ध्यान रखें, लेकिन गृह कार्य जो दिया है उसके हिसाब से आप अलंकारों का विशेष ध्यान रखें और जानने की कोशिश करें कि किस पंक्ति में कौन सा अलंकार था। आज के पाठ के लिए बस इतना ही। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।